अस्सलाम वालेकुम everyone, I Hajira Arooj welcome you all to my YouTube channel. तो आप सब लोग की जो भी क्यूरीज थी रिगार्डिंग लॉजिकल रीजनिंग वो मैं इस वीडियो में क्लियर करूँगी। लॉजिकल रीजनिंग एक नया फिफ्थ सब्जेक्ट है जो कि ऐड कर दिया गया है pmc की तरफ से 2021 में। इससे पहले कोई भी इस तरह का टेस्ट नहीं होता था। इंस्टेड नम्स में इस तरह का एक टेस्ट होता था जिसका नाम होता था psychological test, and psychological test के 50 एम सी क्यूज़ होते थे। उसके मार्क्स जो थे वो मेरिट कैलकुलेशन में इन्वॉल्व नहीं होते थे, बल्कि उसको सिर्फ पास करना जो था वो सारे कैंडिडेट्स के लिए ज़रूरी होता था। लॉजिकल रीजनिंग क्या है, इसकी कैसे तैयारी करनी है, ये सब कुछ मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। सो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आपको फ़ायदा हो। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें। लास्ट ईयर जो pmc ने सिलेबस दिया था 2021 में, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने लॉजिकल रीजनिंग का इंट्रोडक्शन भी करा दिया था, क्योंकि पहली दफ़ा आया था कि लॉजिकल रीजनिंग क्या है, इसको किस तरह से प्रिपेयर करना है, और कुछ सैम्पल क्वेश्चंस भी दिए थे। उन्हीं की हेल्प से मैं आपको समझाती हूँ। इस पोर्शन को इंट्रोड्यूस करवाने का मकसद ये था कि वो स्टूडेंट्स की मेंटल एबिलिटीज़ को जज कर सकें कि क्या वो साइकोलॉजिकली इतने कंपैटिबल हैं कि वो फ्यूचर में जाके बीइंग अ डॉक्टर होने की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को हैंडल कर सकेंगे। इसलिए टोटल 210 मार्क्स के टेस्ट में से 10 मार्क्स का पोर्शन लॉजिकल रीजनिंग के लिए असाइन किया गया था। इस 10 मार्क्स में से वो जितने भी मार्क्स सिक्योर करेंगे वो जाके फ्यूचर में उनके मेरिट कैलकुलेशन के अंदर भी काउंट होगा। इसलिए उन्होंने इसमें छः कैटेगरीज को इंट्रोड्यूस करवाया था: critical thinking, letter and symbol series, logical deduction, logical problems, course of action, cause and effect. आप पहली कैटेगरी देख रहे थे क्रिटिकल थिंकिंग। उसमें क्या होता है कि आपको एक पैसेज दिया होता है और फिर आपने उस पैसेज के बाद दी गई स्टेटमेंट्स को देखना होता है और एनालाइज करना होता है कि क्या ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स या चारों के चारों स्टेटमेंट्स जो भी दिए हैं सारी के सारी ट्रू हैं, सारी के सारी फॉल्स हैं, या फिर आपके पास इनसफिशिएंट डाटा है और आप इस डिसीजन को नहीं ले सकते, या प्रोबेबली फॉल्स प्रोबेबली ट्रू, कोई भी इस तरह का आंसर आपने रेलेवेंटली चूज़ करना होता है। जैसे कि उन्होंने एग्जांपल दी थी कि Ahmed's company has been successful for the past 5 years. Reported profits have been rising each year, with the 2018 being the strongest year yet. To celebrate, Ahmed treated his staff to a meal at 5-star restaurant in the city. अब आपने बताना है कि इसके बाद ये एक पैसेज था जो आपने पढ़ लिया और आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई जितनी भी चाहिए थी। देन तीन स्टेटमेंट्स दी हुई हैं। Number 1, Ahmed is rich. Number 2, Ahmed staff are happy. And number 3, Ahmed's company performed well in 2017. अब आप सोचें कि जब उन्होंने कहा कि पास्ट 5 ईयर्स के लिए अहमद की जो कंपनी थी वो सक्सेसफुल है, ये सिलेबस 2021 का, तो आप अपने आप को 2021 में बैठ के सपोज करें तो पिछले 5 सालों में ठीक है वो सक्सेसफुल रही है, लेकिन 2018 जो था वो मोस्ट सक्सेसफुल ईयर था। तो इसलिए जो हम थर्ड स्टेटमेंट देखें कि Ahmed's company performed well in 2017, तो ठीक है 2017 में बिट परफॉर्म्ड वेल, बेस्ट की बात नहीं हो रही, इट जस्ट परफॉर्म्ड वेल, तो yes it performed well. Ahmed is rich, तो ज़ाहिर है उसको इतना ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है तो अहमद रिच ही होगा। फिर अहमद स्टाफ इज़ हैप्पी, अगर वो किसी को 5 स्टार होटल पे एक डिनर दे रहा है तो क्या उसका स्टाफ हैप्पी नहीं होगा? ऑब्वियसली हैप्पी होगा, प्रॉफिट भी हो रहा है और उनका जो बॉस है वो उनकी एफर्ट्स को जो है वो रिकग्नाइज़ भी कर रहा है और इन रिटर्न जो है वो सेलिब्रेट भी कर रहा है। तो ऑब्वियसली ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स जो है वो ट्रू होंगी।
नंबर टू कैटेगरी आ जाती है लेटर्स एंड सिंबल सीरीज़ की। तो इसमें क्या होता है कि आपको एक सीरीज़ दी होती है जिसके अंदर सिंबल्स ऑलरेडी बने होते हैं और आपने देखना होता है कि नेक्स्ट सिंबल कौन सा आएगा। इस दफ़ा इस किस्म का कोई क्वेश्चन नहीं आया था। क्यों? क्योंकि टेप्स का जो सॉफ्टवेयर था वो इस तरह से डिज़ाइन नहीं था कि वो किसी शेप को या किसी डायग्राम को इंसर्ट कर सकते थे। जब वो इंसर्ट ही नहीं कर सकते तो इस वजह से ये सिंबल सीरीज़ और इस तरह का कोई भी क्वेश्चन नहीं आया था, लेटर सीरीज़ का भी नहीं आया था। खैर, अभी जो आपको एक दी हुई है सीरीज़ यहाँ पे, लुक केयरफुल कर the sequence of symbols to find the pattern, select correct pattern. अब इसमें पहले ई एम ई है, देन एम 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 है, फिर ई डब्ल्यू ई है। आप देखो कि पहले जो सेंटर वाला वर्ड है वो सेकंड में जाके तीन दफ़ा हो गया और फिर थर्ड में जो सेंटर वाला वर्ड है ऑब्वियसली वो फोर्थ में जाके तीन दफ़ा हो जाएगा। तो फिर जो फोर्थ में एम्प्टी स्पेस है जहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगाया वहाँ पे क्या आएगा, वहाँ पे आ जाएगा डब्ल्यू। तो इस तरह करके आपने चीज़ों को एनालाइज करना होता है, थोड़ा सा सोचना होता है, देन ईजिली ये सॉल्व हो जाते हैं। Then comes the portion of logical deductions. इसमें भी यही होता है कि आपको एक पैराग्राफ दिया होता है, आपने समझना होता है ए का रिलेशन बी के साथ, बी का रिलेशन सी, सी का रिलेशन डी के साथ, जितनी भी चीज़ों को कोरिलेट किया गया होता है उन सब के रिलेशंस को समझना होता है और फिर उसके बाद डिसीजन लेना होता है। जैसे कि आप इसको पढ़ लो, there is a family of six persons G J B E T and Z. Their professions are teacher, writer, actor, singer, dancer and liar, but not respectively in the same order. अब उन्होंने पहले आपको बता दिया कि ये टीचर है, राइटर, एक्टर, सबके प्रोफेशंस बता दिया, लेकिन फिर कहा कि रिस्पेक्टिवली नहीं है, बल्कि क्या है, G is a teacher, Z is a dancer, B is neither writer nor actor, E is neither singer nor liar, T is an actor, J is a lawyer. From the information given above, try to answer the following question, whom amongst them is a has a profession of liar. अब लॉयर का उन्होंने पूछा है तो पहले एंड पे उन्होंने क्या बताया, वो जे इज़ अ लॉयर। तो अगर आप ऊपर बैठ के सारों को एक दूसरे के साथ रिलेट करने पे कंफ्यूज रहेंगे तो आप सीधा सीधा देख लो एंड पे क्या बताया हुआ, J is a lawyer, J is a lawyer, तो simply who has the profession of lawyer, J. तो सिर्फ थोड़ा सा ना प्रेजेंस ऑफ माइंड से काम लेना होता है, हो जाता है। देन फोर्थ कैटेगरी है लॉजिकल प्रॉब्लम्स की। इसमें आपको एक स्टेटमेंट दी होती है, देन कंक्लूजन्स आपने ड्रॉ करने होते हैं कि ये ठीक है या नहीं। जैसे कि अब यहाँ पे एक स्टेटमेंट क्या, lullaby is a song, no song is prose, some proses are epics. तो अब यहाँ पे आपको बता दिया कि एक लुलाबी सॉन्ग है, सॉन्ग जो है वो प्रोज नहीं हो सकती और कुछ प्रोजेस जो होती हैं वो एपिक्स होती हैं, यानी एपिक्स जो है वो प्रोज की भी एक ख़ास कैटेगरी है और लुलाबी सॉन्ग है, इसके अलावा बाकी भी सॉन्ग्स हैं, लेकिन जो कोई सॉन्ग होगा वो प्रोज नहीं होगा और प्रोज की एक ख़ास कैटेगरी है एपिक्स। अब सम प्रोजेस आर सॉन्ग्स, तो प्रोज जो है वो सॉन्ग नहीं हो सकती, one is wrong. Some epics are lullabies, तो जो एपिक है वो प्रोज होगी और प्रोज जो है वो सॉन्ग नहीं हो सकती, तो इसलिए some epics are lullabies, it is not possible. अब थर्ड ही बचती है और थर्ड क्या, सम सॉन्ग्स आर लुलाबीज, तो yes it is true because a lullaby is a song, तो इट मीन्स कि लुलाबीज भी सॉन्ग है लेकिन इसके अलावा बाकी भी सॉन्ग्स होंगे, तो सो सम सॉन्ग्स आर लुलाबीज। इसमें कौन सी स्टेटमेंट मोस्ट अप्रोप्रिएट है, तो वो ओनली थ्री है, बी ऑप्शन इज राइट।
अब कोर्स ऑफ एक्शन की जो कैटेगरी होती है, यहाँ पे आपको एक सर्टेन कंडीशन दी जाती है और उसमें पूछा जाता है कि अब आपको क्या कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए। Like power supply in state X is terribly poor, state X में पावर सप्लाई पुअर है, तो अब उससे क्या किया जाए, वापडा को जो है वो पावर थेफ्ट को रोकना चाहिए या फिर ज़्यादा जो है पावर प्रोड्यूस करनी चाहिए। आई गेस कि दोनों ऑप्शन सही हैं, क्योंकि जब आप पावर थेफ्ट को बचाएंगे बाकी एरिया से तो आप स्टेट एक्स को प्रोवाइड कर सकेंगे, इसलिए वहाँ पे जो पावर सप्लाई का इशू है वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगा। और दूसरा ये कि जब ज़्यादा पावर जनरेट होगी तो ऑब्वियसली ये वाला इशू तब भी सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो हर एक का इंटरप्रेट करने का तरीका अलग है, बट जितना मैंने पढ़ा और मुझे अपने टीचर्स ने बताया उसके अकॉर्डिंग दोनों ऑप्शन जो है वो अप्रोप्रिएट हैं। सिक्स्थ एंड लास्ट कैटेगरी जो है वो कॉज एंड इफेक्ट की है। और इस दफ़ा जो ज़्यादा पे पोर्शन आ रहा था ना लॉजिकल रीजनिंग का, टेन एम सी क्यूज़ होते हैं टोटल, तो उन टेन एम सी क्यूज़ के अंदर मेजर पोर्शन जो था वो कॉज एंड इफेक्ट से आ रहा था ना। इवन ये था कि मैं तो कहूँगी कि मेरे seven to eight M C Qs cause and effect के थे, सिर्फ एक तो कोर्स ऑफ एक्शन के थे और लॉजिकल रीजनिंग वगैरह के थे। बाकी जो लॉजिकल डिडक्शंस का पोर्शन है उससे भी कुछ ख़ास नहीं आया था, और मैथ्स के पोर्शन में से भी लेटर सिंबल सीरीज़ में से। लेकिन क्योंकि 2022 में कुछ सिलेबस चेंजेस आई हैं तो उस वजह से अब नेक्स्ट टाइम क्या होगा कि मैथ्स का पोर्शन मज़ीद इंक्रीज़ कर दिया जाएगा। कॉज एंड इफेक्ट की कैटेगरी क्या होती है? कॉज एंड इफेक्ट ऐसी कैटेगरी होती है कि आपको एक सर्टेन स्टेटमेंट दी जाती है और आपने डिसाइड करना होता है कि इसमें से कॉज कौन सा और इफेक्ट कौन सा। अब यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट्स दी हुई हैं कि the standard of living of people of the average income group has been rising since the last two years. ठीक है कि पिछले दो सालों के अंदर standard of living of the people जो है वो राइज कर रहे हैं। देन क्या है, Pakistani economy has been showing a significant growth. तो ये जाहिर है कि असल रीज़न कौन सा है, कॉज और इफेक्ट कौन सा है। तो कॉज तो टू है ना कि इकोनॉमी में ग्रोथ हो रही है इसीलिए standard of living of people increase हो रहा है। तो statement two is cause and statement one is effect. तो इसकी बी वाली जो है ऑप्शन सही होगा। इसी तरह मैं आपको एक और क्वेश्चन बता दूं, मेरे पेपर में आया हुआ था एथोपिया फेसेस फेमिन, मतलब कि एथोपिया में जो है कहत साली है। एंड स्टेटमेंट टू क्या थी कि एथोपिया हैज़ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। तो हमने बताना था कि which one is cause and which one is effect. तो ये मैं आपको बता दूं कि नेचुरल चीज़ जो है वो तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते ना, तो इसलिए कहत साली इज़ द रीज़न। किसी भी आर्टिफिशियल रीज़न की वजह से कोई नेचुरल चीज़ नहीं हो सकती। तो कहत साली जो है वो कॉज होगी, यानी एथोपिया फेसेस फेमिन, ये फर्स्ट वाली स्टेटमेंट कॉज होगी एंड सेकंड वाली एथोपिया हैज़ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ये इफेक्ट होगी। Thank you so much for watching this video. Make sure to like, comment and subscribe.